नमस्कार, स्वाकत आपका इंडिया नियूस 28 में ये बात करते हैं वद्रप्रदेश की गोच खास ख़बरों की राय सेन के बाड़ी में जन संपर का भियान के अंतरगत भोजपुर विधान सभा के मंदल बाड़ी में विधायक पत्वा का सगहन जन संपर सातों शक्ती केंद्रों की बैठक नुकर सभा कार्याले का उद्धातन, दर्जनों की संख्या में कांडरेजियो नेली भाजपा की सदस्यता 15,000 से अधिक मतों से जिताएंगे मंदल पंकज श्रीवास्तव, बाड़ी, लोगसभा चुनाव मद्दान की तारीक करीव आते ही नेताओं का जन संपर्क और वरिष्ठ नित्रित्व की जन सभाओं का सिलसिला तेज हो गया है इसी क्रम में 22 अप्रेल को भाजपा मंदल पाड़ी में पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों के अनुसार सोमवार को मंदल पाड़ी के मांगरोल अमरावद, हरसिली, पारकलाए एवं नगर बाड़ी के तीनों शक्ती केंद्रों की बैठक आयोजित की गई शक्ती केदों की आयोजित होने वाली बैठक में सर्व प्रथम बैठक ग्राम अमरावत कला में दोपहर एक बजे मांगरोल शक्ती केंद्र एवं अमरावत शक्ती केंद्र की संपन हुई इसके पश्चात 3 बजे हारसिली शक्ती केंद्र की बैठक कन्व में संपन हुई ग्रामी उक्षेत्र की अंतिम बैठक पारतलाई 5 जनपुर में संपन हुई नगर बाडी के तीनों शक्ति केंद्रों की बैठक 6 बजे सुमित्रा रतंग श्री मेरेज गार्डन में संपन हुई कार्यकर्ताओं को भोजपर विधायक सुरेंद्र पत्वा ने कहा कि हम बड़े सोभाग्यशाली हैं कि हमें प्रदेश ही नहीं देश के नेता मध्य प्रदेश के 18 साल मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंग चौहान जैसा पुनहें एक बार विदिशा संसदियक शेत्र को नेत से अधिक मद्दान कराए और मंदल से बड़ी जीत मिले कार्यकर्ताओं को पूर्व जिला अध्यक्ष धर्मेंद्र चौहान किशोर रामानी भाजपा मंदल अध्यक्ष पंकट श्रिवास्तव ने भी संबोधित किया ग्राम चैन्पूर में मेहंदी हसन ने अपने दर्जन और साथियों की साथ विधायक पटवा की उपस्तिती में भाजपा की सदस्यता ग्रहन की शाम को 6 बचकर 30 मिनट पर बस 10 पर विदिशा संसदियक शेत्र के भाजपा मंदल बाड़ी चुनाव कार्याले का उध्धातन विधायक सुरेंद्र पटवा एवं जिला अध्यक्ष भाजपा राकेश शर्म अद्वारा किया गया इस अवसर पर सेकरों की संख्या में भाजपा कार्यकरता पदादेकारी उपस्तित रहे। की रिपोर्ट